देखो integration करना है sin x plus cos x into dx upon 9 plus 16 into sin 2x देखो पहला तुन्हों यह दिखना पोगो कि इन्दा derivative है sin x minus cos x नो तुसी t put करके देखो तो इन्दा differentiate करके देखो कि यह बन रहे है देखो sin the derivative कि इन्दा cos ते cos the derivative इन्दा minus sin तो minus minus के ओ जुगा plus t the derivative dt by dx देखो इन्दा derivative एही बन रहे है ना तो अपने नो इही चाहिए दे cos x plus sin x लिखलो चाहिए sin x plus cos x लिखलो dx डिवाइड चेते दरा केकि जुगा multiply cos x plus sin x into dx के देखो लागे dt दे देखो इन्दी जगा तो तुसी dt पूट कर दोंगे अब पहुंच थो देखो लिखलो कि यह 9 plus 16 into sin 2 x है तो देखो ए टीज कनवर्ट हो रहे है तो उन्दो sin 2 x नो भी टीज कनवर्ट करना पूगा जितनों तुसी पूट किते है स्केरिंग पोसाइट करते हो देखो a minus b d हो स्केर देड़ंटेटी लगा दोंगे a square plus b square minus 2 into a into b equal to t square देखो sin square plus cos square था अपने पते वन्दोंते है 2 sin x cos x था फोर्मला अंदे sin 2 x equal to t square तूसे तो sin 2 x थी value find कर लो जोगा plus the t square एदर आके कियो जोगा minus the t square ते minus the sin 2 x एदर आके कियो जोगा plus the sin 2 x यनि कि sin 2 x थी value किया जोगी 1 minus t square ठीके ना थे पूट करता 9 plus 16 थी अंदे ना multiply करोंगे 16 16 थी minus t square ना multiply करोंगे minus 16 t square dt अपोन 9 plus 16 25 minus 16 t square देखो 1 अपोन 25 नू कि लिखला होंगे 5 d square 16 t square नू लिखला होंगे 40 d whole square इन्टू dt देखो अपने कुल formula होंदा है 1 अपोन a square minus x किरते इंटिकेशन दा 1 by 2a log a plus x upon a minus x plus c देखो a दी वैल्यू कितनी है 5 ते एकसी जगात एकी है 40 formula चे वैल्यू अप्लाई करतों 1 by 2a a दी वैल्यू कितनी है 5 इन्टू चे लोग a plus 40 यानकी 5 plus 40 upon 5 minus 40 plus c ते थो उनू की देशा सी derivative चे अगर t दा coefficient होंदा है वो multiply चांदा है ते integration चे t दा coefficient कियांदा है divide चे 1 by 40 log 5 plus 40 upon 5 minus 40 plus c ठीक है अथे t-d value पूट करता हो देखा अपने कोल t-d value कितनी है sin x minus cos x यह पूट करता हम यह थे 1 by 40 log 5 plus 4 into sin x minus cos x upon 5 minus 4 into sin x minus cos x let's see झाल झाल